हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CUET PG का जो है पेपर डिस्कस करने वाले हैं PGQP38, जो कि अब इस पेपर कोड चेंज हो गया है। ये पेपर कोड अब हो गया है COQP12 2023 से। ये डिस्कस कर रहे हैं हम 2021 का पेपर, इसके बाद हम 2022 का पेपर भी डिस्कस करेंगे। तो सिर्फ और सिर्फ पेपर कोड चेंज हुआ है, बाकी कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। तो आप MBA का एंट्रेंस देना चाह रहे हैं, MA का, MTTM का, तो यूनिवर्सिटीज़ की पेपर कोड की जो रिक्वायरमेंट है वो है COQP12। आप किसी और भी कोर्स का एंट्रेंस देना चाह रहे हैं, अगर पेपर कोड रिक्वायरमेंट है COQP12 तो आपको PGQP38 paper करके जाना है, 2021 का भी, 2022 का भी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। जो भी अपडेट है सब आपको टाइम टू टाइम अपडेट जो है दिया जाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ पेपर कोड चेंज हुआ और कुछ चेंज नहीं हुआ है। पार्ट वन में जो है हमने इसके आधे क्वेश्चंस कवर कर लिए थे। पार्ट टू में जो है हम इसके आगे के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, जो क्वेश्चंस इसमें रह गए थे, ठीक है। तो हमने जो है यहाँ तक के क्वेश्चंस कवर कर लिए थे, आगे के क्वेश्चंस हम इसमें अब कवर कर लेते हैं, ठीक है। डिटेल सॉल्यूशंस की वीडियो आपको जो है बाद में चैनल्स पे देखने को मिल जाएगी। अभी मैं आपको फटाफट क्वेश्चंस के आंसर बता दे रहा हूँ। The area of the base of a rectangular tank और volume of water contain it is 2.6 cubic metre. तो depth of water in the tank is, तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा option number second, 4 metre. The perimeter of one face of a cube is 20 centimetre, तो volume, its volume must be, तो 125 सेंटीमीटर क्यूब, तो ऑप्शन नंबर जो है 1 इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या है, स्टेटमेंट दी हुई है, कंक्लूजन दिया हुआ है। अब इसके बाद जो है आपको इसमें से जो है आंसर्स देने हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस को आपको अच्छे से पढ़ना है, फिर आपको आंसर्स करना है। बिना क्वेश्चंस को पढ़े आपको आंसर्स नहीं करना है। अब स्टेटमेंट देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, all scientist working in America are talented, some Indian scientist are working in America, ठीक है। तो आपने क्वेश्चंस को पढ़ लिया। पहले क्या कह रहा है कि जो सारे साइंटिस्ट हैं जो अमेरिका में काम करते हैं वो टैलेंटेड हैं, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया, some Indian scientist are working in America, तो कुछ इंडियन साइंटिस्ट जो है वो काम काम करते हैं अमेरिका में। तो इसका जो इसमें करेक्ट ऑप्शंस आएगा वो आएगा इसमें ऑप्शन नंबर जो है थर्ड, बी एंड डी। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, none of Indian scientist is talented, तो कंक्लूजन 1 तो ठीक नहीं है। अब यहाँ पे लिखा है some talented Indian scientist have migrated to America, बिल्कुल सही है। All talented scientist are Indians, गलत है ये भी। Some Indian scientist are talented, ये भी ठीक है। तो इसमें जो कंक्लूजन करेक्टली है वो है ऑप्शन नंबर 3, तो बी एंड डी इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन। तो आपको इसको अच्छे से पढ़ के फिर आंसर्स करना है, ठीक है। तो मैं आपको इसके सबके आगे आंसर बता, सेम आपको सेम फॉलो पैटर्न करना है, कंक्लूजन वाले जो क्वेश्चंस करने हैं आपको इसी तरीके से करना है। तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शंस आएगा नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर 4 इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शंस आ जाएगा।
नेक्स्ट फिर स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन वाला है, इसका भी जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर फोर, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसका करेक्ट ऑप्शन आएगा इसमें ऑप्शन नंबर थ्री, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा। और इसका हमारा जो इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो है कॉम्प्रहेंशन क्वेश्चन दे रखे हैं, आपको इसको अच्छे से देखना है, उसके बाद आपको ये बाकी सारे क्वेश्चंस के। अब लिखा है how many students are there in class ninth in the school, तो यहाँ पे आपको अच्छे से देख लेना है, उसके बाद आप इसके आंसर्स दे पाएंगे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है इसमें ऑप्शन नंबर फोर, फोर थर्टी। नेक्स्ट देखते हैं, which section has the minimum failure rate in half yearly examination, तो इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर फोर डी, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। Which section has the maximum success rate in an annual examination, तो सेक्शन ए ऑप्शन नंबर जो है वन, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। Which section has maximum pass percentage in at least one of the two examination, option number four D, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा option number three, both the examination had almost the same difficulty level. Next देखते हैं क्वेश्चन, फिर यहाँ पे ये कॉम्प्रहेंशन का क्वेश्चन है, इसी में से आपको आंसर्स देने हैं आगे के। The total sales of all the seven years are the maximum for which battery, तो thirty two A H option number three इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, what is the difference in the number of thirty five H battery sold in nineteen ninety three and nineteen ninety seven, तो थर्टी नाइन थाउजेंड ऑप्शन नंबर जो है फोर इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। The percentage of four H battery sold to the total number of battery sold was maximum in the year nineteen ninety seven, option number जो है फोर इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, in case of which battery there was a continuous decrease in sales from nineteen ninety two to nineteen ninety seven, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, what was the approximate percentage increase in the sales of 55 H batteries in nineteen ninety eight compare to that in nineteen ninety two, तो इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर, थर्टी फोर परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर आपको यहाँ पे ग्राफ को अच्छे से देख के आंसर्स करने हैं। The expenditure on the interest on loan is by what percent more than expenditure on transport, तो इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर, फोर्टी परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा option number three, thirteen ratios eleven. Next देखते हैं, If the expenditure on advertisement is rupees 2.10 crore, then the difference between the expenditure on transport and taxes is 35 lakhs. तो ऑप्शन नंबर जो है 3 इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। आपको सारे क्वेश्चंस को जो है अच्छे से करना है। सॉरी, ऑप्शन नंबर 4 35 लाख इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। The total amount of expenditure of the company is how many times the expenditure on research and development. तो 20 ऑप्शन नंबर सेकंड इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। If the interest on loan amounted to rupees 2.45 crore, then the total amount of expenditure on advertisement, taxes and research and development is. तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा 4.2 करोड़, ऑप्शन नंबर 3 इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शंस आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पे आपको इस पाई चार्ट से आंसर देने। Find the population of village S if the population of village X below poverty line in 1997 is 12160। तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर 3, 22,000। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिर यहाँ पे बताना the ratio of population of village T below poverty line to that of village Z below poverty line in 1997 is. तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शंस आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। फिर देखते हैं question, if the population of villages R in 1997 is 32,000 then what will be the population of village Y below poverty line in that year. तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा 15,600। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शंस आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सेकंड 12760। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर 1, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर 4 डी डब्ल्यू, बिल्कुल सिंपल है ये तो, ठीक है। Choose the missing term out of the given alternative. तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर 3 एस एच। इसमें भी हमें जो है मिसिंग टर्म चूज करनी है, इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 4। ये सारी रीजनिंग सीरीज जो है चैनल्स पे भी अपलोड है, आप देख सकते हैं किस तरीके क्वेश्चन आते हैं। फिर यहाँ पे भी हमें चूज करना है जो है missing term out of the given alternative, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सेकंड, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है।
इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा इसमें ऑप्शन नंबर जो है थ्री येलो, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर वन विंडो, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है option number three cousin. Next question देखते हैं, इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर फोर ग्रैंडसन। फिर आगे के हम क्वेश्चन देखते हैं। अब रीड कर लेनी है आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन, उसके बाद जो है आपको क्वेश्चन का आंसर करना है। In school there was five teacher, who among the teacher was teaching maximum number of subjects. तो इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड बी। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following pair was teaching both geography and Hindi. तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है none of these, option number four इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, more than two teacher were teaching which subject. तो हिंदी, इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर जो है सेकंड, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है option number three Hindi only. Which teacher was teaching less than two subject, तो there is no such teacher, तो ऑप्शन नंबर जो है फोर इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है who is sitting दी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। Which of the following pair of people are sitting at the extreme end, इसका इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट देखते हैं, इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर थ्री जी, इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। इसका करेक्ट ऑप्शन है इसमें ऑप्शन नंबर जो है फोर, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the condition first to fifth given above is not required to find out the place in which a, तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑल आर रिक्वायर्ड, तो ऑप्शन नंबर जो है फोर इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर वन, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका भी करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। इसका भी इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर फोर है। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर वन है। नेक्स्ट देखते हैं, इसका करेक्ट ऑप्शन है इसमें ऑप्शन नंबर फोर, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। और ये लास्ट क्वेश्चन, इसका भी करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, तो जल्द ही डिटेल सॉल्यूशंस के साथ मिलते हैं। Thank you.